हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं discrete mathematics के अंतर्गत Graph Theory पर। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं graph coloring. तो दोस्तों, graph coloring क्या होता है? यदि हमारे पास कोई ग्राफ दिया हुआ है तो उसमें जितने भी वर्टेक्स आपको दिए हुए हैं उन वर्टेक्स को आपको अलग अलग कलर से कलर करना रहता है। और कलर को जिस तरह से आपको करना रहेगा कि कोई भी एडजेसेंट वर्टेक्स के पास सेम कलर नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से आप यदि आप अलग अलग कलर करके किसी पूरे ग्राफ को कलर कर सकते हैं तब वह कहलाता है graph coloring. ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं पहले। The assign of colours to the vertices of G, one colour to each vertex so that adjacent vertices are assign different colours. ठीक है, यहाँ पे आपको यही ध्यान रखना है कि जो एडजेसेंट वर्टेक्स होते हैं उनके पास जो कलर आप असाइन कर रहे हो वह अलग अलग होना चाहिए। Is called the proper colouring of graph और सिंपली vertex coloring. तो इसको अपन क्या बोलते हैं? Vertex coloring बोलते हैं। If G has N colouring then G is said to be N colourable. यदि आपके पास कोई ग्राफ हुआ है और उस ग्राफ के वर्टेक्स को कलर करने में आपको एन कलर का यूज़ करना है या एन कलर यूज़ ही हुए हैं, तब उस ग्राफ को क्या कहा जाएगा? एन कलरेबल कहा जाएगा। ठीक है, मान लीजिए कोई ग्राफ है, उसके वर्टेक्स को कलर करने में आपको तीन कलर की जरूरत पड़ रही है, तो आप उसको क्या बोलोगे? थ्री कलरेबल। ठीक है, the chromatic number, इसकी डेफिनेशन आती है दोस्तों एग्जाम में। The chromatic number of a graph G is the minimum number of colours to colour the vertices of the graph G and is denoted by xi G. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, जैसे आपके पास कोई ग्राफ दिया हुआ है और उस ग्राफ में जितने वर्टेक्स हैं आपको उनको कलर करना है, तो एक तरीका ये है कि आप जितने वर्टेक्स दिए सबको अलग अलग कलर में कर दीजिए, लेकिन ये सही नहीं होता है। आपको कुछ ऐसा देखना रहता है कि आप मिनिमम कलर का यूज़ करो। तो जो मिनिमम नंबर ऑफ कलर्स होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं? Chromatic number यहाँ पे बोलते हैं। इनको एग्जाम्पल से समझते हैं हम। एग्जाम्पल, मान लीजिए हमारे पास कोई ग्राफ दिया हुआ है जिसमें तीन वर्टेक्स हैं। ठीक है, अब इसको आपको कलर करना है। ठीक है, तो ध्यान क्या रखना है कि जो एडजेसेंट वर्टेक्स है उसमें सेम कलर नहीं होना चाहिए। मान लीजिए पहला जो वर्टेक्स है उसमें मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर कर दिया, ओके। अब दूसरा वर्टेक्स है तो मुझे उसमें ब्लैक तो मैं कर नहीं सकता, तो यहाँ पे मैंने कर दिया ब्लू। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने ब्लू कर दिया है। इसके बाद अब जो अगला है उसमें ना तो मैं ब्लैक कर सकता हूँ और ना ही ब्लू कर सकता हूँ, तो यहाँ पे मैंने कर दिया है रेड। ओके, ये हमारा ब्लू कलर है और ये हमारा ब्लैक कलर है और ये रेड कलर है। ठीक है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि तीन कलर की ज़रूरत तो हमको इसमें पड़ेगी ही। तब ये जो ग्राफ है ये कहलाएगा थ्री कलरेबल।
ठीक है, या फिर इसका Chromatic number क्या कहलाएगा, जिसको हम जाई जी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये एक मैथमेटिकल सिंबल है। तो यहाँ पे इस तरह से लिखा है हमने, एक्स नहीं है, है ना, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, थ्री। तो Chromatic number क्या है, थ्री। तीन कलर तो इसमें ज़रूरत पड़ेगी, मिनिमम नंबर क्या है इसका, तीन ही है, तीन से कम आप इसको कलर नहीं कर सकते, ठीक है। इसी तरह एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे चार वर्टेक्स कुछ इस तरह से दिए हुए हैं, ओके। अब इसमें एक वर्टेक्स को मैंने ब्लैक कर दिया, ठीक है। फिर अब इसके जो एडजेसेंट है, ये वाला है और ये, इनको मैं ब्लैक कर नहीं सकता, तो मैंने इनको रेड कर दिया, ठीक। अब इसके बाद अब मैं चाहूँ तो इसको ब्लू कर दूँ, ठीक है, और इसको वापस से ब्लैक कर दूँ। देखिए ब्लैक यहाँ पे था, ब्लैक के एडजेसेंट ये दोनों हैं, इसलिए इनको मैंने ब्लैक नहीं किया, लेकिन इसको मैं ब्लैक कर सकता हूँ क्योंकि ये अलग है। इसको मैंने रेड कर दिया और इसको मैंने ब्लू कर दिया, ठीक। तो यहाँ पे कितने कलर यूज़ हो गए अब, तीन कलर यूज़ हो गए हैं, ब्लैक, उसके बाद रेड और ब्लू। पर क्या मेरे तीन कलर से कम में भी काम हो सकता है? तो देखते हैं फिर से। मान लीजिए इसी ग्राफ को हम फिर से बनाते हैं, तब सबसे पहले इसको करते हैं ब्लैक, ओके। अब ब्लैक मैंने यहाँ पे कर दिया है, तो जो एडजेसेंट है इन पे ब्लैक हो नहीं सकता, लेकिन यहाँ पे हो सकता है, तो इसको भी मैंने क्या कर दिया, ब्लैक कर दिया, ठीक है। अब इसके एडजेसेंट में ये हैं, तो यहाँ पे मैंने इसको क्या कर दिया, रेड कर दिया, तब इसको भी मैं यहाँ पे रेड कर सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पे अपन ने तीन कलर यूज़ किए थे, जबकि ये काम दो कलर से भी हो सकता है। तो आपको मिनिमम नंबर ऑफ कलर यहाँ पे यूज़ करना रहेगा, ठीक है। तब इस ग्राफ को क्या कहा जाएगा, टू कलरेबल, ठीक है, या फिर इसका Chromatic number क्या कहलाएगा, टू कहलाएगा, ओके। ओके फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो हमने देखा कि graph coloring क्या होता है। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.